दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप whatsapp status par photo ke sath गाना सेट कर सकते हो, यानी आप एक साथ photo और गाना whatsapp status पर कैसे लगा सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफी टाइम ऐसा होता है कि हमें whatsapp status पर किसी को बर्थडे विश करना होता है, एनिवर्सरी विश करना होता है, तो हम क्या करते हैं कि whatsapp status par photo तो लगा देते हैं, photo लगाने का हमें ऑप्शन मिलता है, बट गाना सेट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है और हम photo प्लस गाना एक साथ नहीं लगा पाते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप बहुत ही आसानी से अपने photo ke sath गाना भी सेट कर सकते हो। तो इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है। वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप whatsapp status par photo ke sath गाना ऐड कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों whatsapp status को जब हम ओपन करते हैं तो यहां पर हमें photo ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है, बट photo के साथ में म्यूजिक गाना ऐड करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। ठीक है दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद आपको गूगल सर्च करना है, ठीक है, और यहां पर आपको टाइप करना है जिस भी गाने को आप सेट करना चाहते हो, ठीक है, आपको उस गाने को सबसे पहले डाउनलोड करना होगा। ठीक है, जैसे मान लो कि हमें ये वाला गाना सेट करना है, ठीक है, पापा मेरी जान जो गाना है हमें इसको photo के साथ में जोड़ना है, ऐड करना है। ठीक है, तो हमने इस गाने को सर्च कर लिया है रिंगटोन। ठीक है दोस्तों, जब आप सर्च करोगे आपको यहां पर काफी सारे वेबसाइट मिल जाएंगे, आप बहुत ही आसानी से गाने को डाउनलोड कर सकते हो, रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, आपको कोई भी एक वेबसाइट ओपन करना है, आपको यहां पर गाना मिल जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हो गाना यहां पर शो हो रहा है। ठीक है, अब मान लो कि हमें इसको डाउनलोड करना है, आपको डाउनलोड पर टैप करना है, ऐड को कट करना है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का। ठीक है, आप यहां से डायरेक्ट गाने को डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, आप यहां पर देख सकते हो गाना हमारा डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, तो इस तरह आपको सबसे पहले अपने गाने को गूगल से डाउनलोड करना है। दोस्तों आप गूगल से कोई भी गाना डाउनलोड कर सकते हो, दुनिया का कोई भी गाना आप गूगल से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। सिर्फ आपको गाने को गूगल पर सर्च करना है, ठीक है, और इस तरह आपको गाने को डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर में। ठीक है, आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहां पर सर्च करना है स्टोरी बीट। ठीक है, आपको यहां से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो ऑलरेडी मैंने पहले से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है। आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है।
जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे, इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्लस का, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। फिर आपको पहले वाले ऑप्शन पर टैप करना है। अब दोस्तों आपके फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगी, आपके फ़ोन की गैलरी यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको उस photo को सेलेक्ट करना है जिसको आप whatsapp status पर सेट करना चाहते हो, ठीक है। जैसे मान लो कि हमें ये वाला photo whatsapp status पर लगाना है और इसी photo पर गाना ऐड करना है, ठीक है। तो हमने photo को सेलेक्ट कर लिया, इस तरह आपको photo को सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा म्यूजिक, आपको इस पर टैप करना है, आपको इस पर टैप करना है। दोस्तों आपको यहाँ भी काफ़ी सारे song मिलेंगे, म्यूजिक मिलेंगे, ठीक है। बट हो सकता है कि आपके पसंद का गाना आपको यहाँ पर शो ना हो, तो दोस्तों इसलिए आपको अपने पसंद का गाना पहले से ही डाउनलोड करके रखना है, ठीक है। आपको यहाँ पर कुछ इस तरह स्क्रॉल करना है, स्लाइड करना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा माई लाइब्रेरी, आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर आपका जो गाना है वो शो हो जाएगा, ठीक है। आपका जो गाना है आपको यहाँ पर दिख जाएगा, आप देख सकते हो इसी गाने को हमने अभी डाउनलोड किया, ठीक है। इसके बाद आपको प्लस पर टैप करना है, ओके। आपका जो गाना है वो प्ले हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको प्ले करके नहीं सुना सकता हूं क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो हमने गाने को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। कितना गाना आप सेट करना चाहते हो आप इस तरह सेटिंग कर सकते हो, गाने को क्रॉप कर सकते हो। इसके बाद आपको ओके पर टैप करना है, आपके photo पर गाना ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहां पर और भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप photo पर फिल्टर ऐड करना चाहते हो तो दोस्तों आप इस तरह photo पर फिल्टर भी सेट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको यहां पर एडजस्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, इन सब चीज़ों को यहां से अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। अब आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट का। आप अगर अपने photo पर कुछ भी लिखना चाहते हो, ठीक है, जैसे मान लो कि हमें लिखना है हैप्पी बर्थडे, तो हम डाल देते हैं हैप्पी बर्थडे, ठीक है, ओके। तो हमने हैप्पी बर्थडे लिख दिया, ठीक है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर स्टाइलिश फॉन्ट भी मिलेंगे, आप फॉन्ट अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, जो भी फॉन्ट आपको पसंद आता है आप उसको अप्लाई कर सकते हो। आप कलर भी चेंज कर सकते हो, ठीक है, इस तरह कलर भी चेंज कर सकते हो। फिर आपको ओके पर टैप करना है। अब दोस्तों आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है, इसके पोजीशन को, इसके साइज को, ओके। अब आपको यहां पर एक और ऑप्शन मिलेगा स्टिकर्स, आपको इस पर टैप करना है। यहां पर आपको काफ़ी सारे स्टिकर मिलेंगे, ठीक है, जो भी स्टिकर आपको पसंद आए आप उसको अपने photo पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आप देखो बॉर्डर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं, फ्रेम दिए गए हैं, जो भी आपको पसंद है आप उसको अपने photo पर सेट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको सेव करना है। ओके, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट फॉर फ्री, आपको इस पर टैप करना है। दोस्तों अब आपको ऐड को कट कर देना है, ठीक है। अब आप यहां पर देख सकते हो ये रेडी हो रहा है, ठीक है, प्रोसेसिंग हो रहा है, आपको कुछ सेकंड वेट करना होगा। अब आपको यहां पर नीचे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, आपको यहां पर नीचे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आप यहां से अपने photo और गाने को डायरेक्ट गैलरी में सेव कर सकते हो, ठीक है। आप 720p पे करना चाहते हो या एच डी क्वालिटी में 1080p पर सेट करना चाहते हो, ठीक है। इस तरह आपको इसको अपने गैलरी में सेव करना है। इसके बाद आपको यहां पर और भी ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आप अपने वीडियो को इंस्टाग्राम स्टोरी पर शेयर कर सकते हो, व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हो, रील्स पर शेयर कर सकते हो। ओके, अब हमें whatsapp status पर लगाना है, तो हम क्या करेंगे, इस एप्लीकेशन को बंद कर देंगे, ठीक है। अब हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं, स्टेटस पर टैप करते हैं और जो वीडियो हमने क्रिएट किया है उसको हम सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब आप यहां पर देख सकते हो हमारा जो photo है वो ऐड हो चुका है, photo पर गाना भी ऐड हो गया है। आप सुनो। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से photo पर गाना सेट कर सकते हो, ठीक है, और उसको स्टेटस पर लगा सकते हो। अब हम एरो पर टैप करेंगे और हमारे whatsapp status par photo ke sath गाना सेट हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।